वीडियो शुरू करने से पहले सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि उत्तर प्रदेश बीएड प्रवेश परीक्षा 2022 के लिए चक्षु प्रकाशन ने बहुत ही अच्छी बुक्स को निकाला है, चाहे वो स्टडी गाइड हो चाहे वो आपका प्रैक्टिस सेट हो, ठीक है। 2022 के लिए ये आपका कला वर्ग है। इसी तरीके से सारे स्ट्रीम का आपका अवेलेबल है मार्केट में। सामान्य ज्ञान, सामान्य अभिरुचि परीक्षण, कला वर्ग लिए Hindi, आपका जीएस, ठीक है, सब कुछ इसमें इंक्लूड है। स्टडी बुक्स है, आप लोग इसको परचेज कर सकते हो। 2700 प्लस आपको यहाँ पर महत्वपूर्ण प्रश्न मिलेंगे, प्लस 5 साल का आपका सॉल्व पेपर मिलेगा, ठीक है। तो बहुत ही अच्छी तरीके से ऑर्गेनाइज किया गया है इस बुक को, आप ले सकते हो। साथ में आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा प्रवेश परीक्षा का प्रारूप, किस तरीके से पेपर आपका आए। अगर हम विषय सूची देखते हैं तो आपको यहाँ पर 5 वर्ष का आपका हल प्रश्न पत्र है कला वर्ग है, उसमें सेक्शन वाइज आपको डिवाइड किया गया है। सेक्शन में आपको सभी कुछ मिलेगा यहाँ पर, जितने भी चीज़ें हैं, चाहे आपको जीव विज्ञान है, चाहे आपका रसायन विज्ञान है, भौतिक विज्ञान है, भारतीय अर्थव्यवस्था है, भारतीय संविधान है, विश्व का भूगोल है, इतिहास है आपका, ठीक है, सब कुछ इसमें इंक्लूड है। काफ़ी अच्छी बुक्स सेक्शन वाइज दिया हुआ है, तो इसमें सेक्शन बी भी दिया हुआ है, Hindi, English, आपका रीजनिंग, रीजनिंग, उसके बाद आपका कला वर्ग, ठीक है। तो अच्छी बुक्स। 2021 का आपका सॉल्व प्रश्न पत्र भी इसमें दिया हुआ है। तो अगर आप इतिहास पढ़ते हो, ठीक है, इंडियन हिस्ट्री पढ़ते हो, तो इसमें आपको देखने को मिलेगा प्राचीन काल, और उसके साथ साथ आपको बहुत सारा डाटा मिलेगा जो कि एग्जामिनेशन में डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ऑनलाइन भी आप इसको परचेज कर सकते हो, स्टडी गाइड बुक और कला वर्ग के लिए आपका प्रैक्टिस सेट। काफ़ी अच्छी बुक्स है, वाकई में आपका अवेलेबल है अमेजोन, स्नैपडील या फिर आपका फ्लिपकार्ट पे भी, ठीक है, या आप अपने नियरेस्ट शॉप पे भी जाके इसको परचेज कर सकते हो। हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। बीएड प्रवेश परीक्षा 2022 के लिए GK ka 1000 सीरीज स्टार्ट है। 6 पार्ट उसके कंप्लीट हो चुका है, ये उसका 7वां पार्ट है। 6 के 6 पार्ट देखते हैं तो आपको मैक्सिमम बेनिफिट होगा, ठीक है। इसका प्लेलिस्ट ऑलरेडी क्रिएटेड है, ठीक है। चलिए तो आज का ये सेशन फिनिश करते हैं। जो इसमें हम क्वेश्चंस लेकर आए हैं वो आपका एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, प्लस आपका प्रीवियस क्वेश्चंस भी इंक्लूड करके उसके बाद 25 क्वेश्चंस इसमें टोटल हैं, ठीक है। स्टार्ट करते हैं सेशन को। तो सबसे फर्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है कि विधानसभा सदस्य एमएलए की भूमिका क्या है, एमएलए की भूमिका क्या है, ठीक है। अभी जैसे विधानसभा का इलेक्शन हुआ है और यूपी में, और वहाँ पर यूपी बहुमत के साथ सरकार बना चुकी है, तो वहाँ के जो विधानसभा जो सदस्य हैं, जो एमएलए कहलाते हैं, उनकी भूमिका क्या होती है, दरअसल इससे आप कनेक्ट की गई है। तो एमएलए का एक्चुअली में भूमिका होता है विकास के वित्त पोषण और समर्थन के लिए सरकार के साथ बातचीत करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद के प्रत्येक सदन के दो सत्रों के बीच अंतराल कितना होता है? कितना अंतराल होता है? 3 महीने, 6 महीने, 2 9 महीने या 1 वर्ष? तो जो गैप होता है ना वो 6 महीने मंथ का होता है, 6 माह, ठीक है, 6 महीने के लिए होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा निर्वाचन मंडल राज्यसभा के सभापति का चुनाव करता है? कौन सा निर्वाचन मंडल? ये है आपका संसद के सभी सदस्य, संसद के सभी सदस्य, ठीक है, ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है आपका कि धन विधेयक कौन प्रमाणित करता है? धन विधेयक कौन प्रमाणित करता है? धन विधेयक तो लोकसभा के अध्यक्ष, ठीक है, लोकसभा के अध्यक्ष, ऑप्शन थर्ड। नेक्स्ट, लोकसभा के पहले घंटे के व्यापार के रूप में जाना जाता है, मतलब पहला घंटा किस लिए जाना जाता है, आप कुल मिला के कहने का मतलब ये है, ठीक है। जो पहला घंटा होता है वो उसको बोलते हैं, उसको बोलते हैं शून्य, उसको बोलते हैं प्रश्नकाल, ठीक है, उसको बोलते हैं प्रश्नकाल, ठीक है। लोकसभा का जो फर्स्ट आवर होता है उसको बोलते हैं प्रश्नकाल। नेक्स्ट, वर्तमान लोकसभा 2014 के बाद से कौन सा लोकसभा था? तो ये था आपका सोलहवीं लोकसभा, ठीक है, कौन सा था? सोलहवीं लोकसभा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है कि भारतीय वन्य संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ था? तो ये लागू हुआ था माय डियर फ्रेंड्स 1972 में, ठीक है, 1972 में, याद रखिएगा, भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संविधान का अनुच्छेद 21 ए क्या कहता है या किसका अधिकार है? तो ये अधिकार है आपका एजुकेशन का, ठीक है, शिक्षा का। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अनुच्छेद 21 ए याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट अनुच्छेद है ये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में लैंगिक अपराधों से बच्चों का संरक्षण का अधिनियम कब बनाया गया था? संरक्षण का अधिनियम कब बनाया गया था? ये बनाया गया था आपका 2012 में, ठीक है, कब बनाया गया था? 2012। बच्चों में, भारत में लैंगिक अपराध से बच्चों का संरक्षण अधिनियम जो बनाया गया था वो 2012 में बनाया गया था। संपत्ति अधिकार अभी क्या स्थिति है? संपत्ति के अधिकार जो है वो आपका एक कानूनी अधिकार बन गया है, ठीक है, संपत्ति का अधिकार आपका एक कानूनी अधिकार बन गया है माय डियर फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट, भारत के भारतीय संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? कौन थे डियर? प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? Doctor B R Ambedkar. Next, Bharat के संविधान में मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार निहित है, तो जो मौलिक अधिकार है वो किसमें निहित है? मौलिक अधिकार फंडामेंटल राइट, ठीक है, भाग तीन में, याद रखिएगा, भाग पार्ट थ्री में।
पार्ट थ्री मौलिक अधिकार, आर्टिकल 12 से लेके 35, ठीक है, अनुच्छेद 12 से 35 भाग 3 फंडामेंटल राइट। क्लियर है? बेसिक बेसिक क्वेश्चन आता है, ठीक है, लेकिन आपको पता होना चाहिए। भारत में मताधिकार एक क्या है? भारत में मताधिकार क्या है? तो देखो, भारत के संविधान के अनुच्छेद, अनुच्छेद 326 में मताधिकार प्रदान किया गया है। तो क्या है यह? एक आपका मौलिक अधिकार है, संवैधानिक अधिकार है, या फिर आपका प्राकृतिक अधिकार है, प्राकृतिक अधिकार है या फिर कानूनी अधिकार है। तो ये वाला क्वेश्चन देखो, मैं आपको पूरे वीडियोस में एक क्वेश्चन डेफिनेटली पूछता हूँ, तो आज का क्वेश्चन आपका यही है, ठीक है डियर। तो आपको बताना है कि भारत में मताधिकार एक क्या है, मौलिक अधिकार है, प्राकृतिक अधिकार है, संवैधानिक अधिकार है या फिर कानूनी अधिकार है। तो इसको कमेंट बॉक्स में आपको करना है, ठीक है। और कमेंट में जब बच्चे करते हो तो आप क्वेश्चन भी टाइप कर लिया करो, ठीक है, जैसे पता लगे कि कौन सा क्वेश्चन आपने जवाब दिया है। क्लियर है? नेक्स्ट, भारत का संविधान सभा द्वारा अधिनियम किया गया था। भारत का भारत का संविधान संविधान सभा द्वारा अधिनियम किया गया था, जिसकी स्थापना किया गया था 1946 कैबिनेट मिशन योजना के तहत, ठीक है, ऑप्शन फर्स्ट। पंडित भारतीय संविधान के प्रारूप समिति के सदस्य कौन नहीं थे? तो प्रारूप समिति के अध्यक्ष नहीं थे जवाहरलाल नेहरू नहीं थे। बाकी अध्यक्ष कौन कौन, मतलब सदस्य कौन कौन थे? सदस्य कौन कौन थे प्रारूप समिति के सदस्य? जवाहरलाल नेहरू नहीं थे, आपके ए एम मुंशी थे, उसके बाद बी एल मित्तर थे और साथ में आपके मोहम्मद शाहदुल्ला थे, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू नहीं थे। नेक्स्ट, भारत के संविधान के किस भाग में मौलिक कर्तव्य निहित है? मौलिक कर्तव्य किसमें निहित है? मौलिक कर्तव्य निहित है भाग फोर ए में, वेरी इंपॉर्टेंट है, फोर ए में आपका मौलिक कर्तव्य निहित है। कितने मौलिक कर्तव्य हैं? ग्यारह हैं, ठीक है, कितने हैं डियर? ग्यारह हैं, ये याद रखेंगे आप लोग, क्लियर है। और अनुच्छेद 51, देखो आर्टिकल 51 मतलब इक्यावन ए के तहत 11 आपका मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था संविधान में, ठीक है। नेक्स्ट, भारत के संविधान का अनुच्छेद 25 आर्टिकल 25 किससे संबंधित है? तो ये आपका संबंधित है, ये आपका संबंधित है धर्म के स्वतंत्र पेशे, आचरण और प्रचार की आत्मा अंतरात्मा की स्वतंत्रता, ठीक है, ऑप्शन ए अनुच्छेद 25 रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संविधान में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख नहीं है? किसका उल्लेख नहीं है? सरकार की संरचना, राज्य के केंद्र शासित प्रदेशों के नाम, राजनीतिक दलों के नाम, ऑब्वियसली सी बात है राजनीतिक दलों के नाम संविधान में नहीं, उसकी मतलब मेंशन नहीं किया गया है, ठीक है।
नेक्स्ट करते हैं, निम्नलिखित में से कौन ऊर्जा का पारंपरिक स्रोत है? ठीक है, ऊर्जा का सोर्स है। ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी एग्जामिनेशन में पूछा गया है। ऊर्जा का पारंपरिक सोर्स जो है वो आपका तापीय सोर्स है, ठीक है। और गैर पारंपरिक सोर्स, एक तो देखो ये पारंपरिक सोर्स है और एक आता है क्वेश्चन आपके बन जाते हैं गैर पारंपरिक स्रोत, ठीक है। गैर पारंपरिक स्रोत का है, जैसे कि आपका हो गया सौर ऊर्जा, सौर ऊर्जा, तो ये आपका क्या है, गैर पारंपरिक। सेकेंड आप याद रखिएगा पवन ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ठीक है। साथ में आप याद रखिएगा थर्ड यह आपका है कि ज्वारीय ऊर्जा, ये भी क्या है, ये भी आपका है गैर पारंपरिक सोर्स, ठीक है। भूतापीय है, ठीक है, लेकिन पारंपरिक सोर्स से आपका बनेगा तापीय ऊर्जा, ठीक है। क्लियर हो गया, तो पारंपरिक और गैर पारंपरिक दोनों क्लियर हो गया होगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस नदी को अक्सर दक्षिण गंगा कहा जाता है? Godavari. Easy questions but important, इसके रिपीटेशन की चांसेस ज़्यादा हैं क्योंकि एवरग्रीन क्वेश्चन है, हमेशा पूछा जाएगा ये question. Rourkela steel plant dash की सहायता से स्थापित किया गया था, किसकी सहायता से एस्टेब्लिश किया गया था? तो देखो कहाँ पे एस्टेब्लिश है, तो ये आपका है उड़ीसा, उड़ीसा, उड़ीसा राज्य में है। कब एस्टेब्लिश किया गया? 1955 में। किसकी सहायता से एस्टेब्लिश किया गया? आ, ये है पश्चिम जर्मनी, ठीक है। तो पश्चिम जर्मनी की सहायता से उड़ीसा में 1955 में राउरकेला स्टील प्लांट एस्टेब्लिश किया गया था। क्लियर हो गया यहां से। नेक्स्ट, गंगा नदी कहां पर मैदानी इलाके के ऊपर से बहती है? ये वेरी इजी क्वेश्चन है। तो ये है आपका हरिद्वार, हरिद्वार, ठीक है, हरिद्वार, क्लियर। वर्ली एक पारंपरिक कला है, वर्ली स्थान है डैश किस राज्य में है? वर्ली किस राज्य में है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वर्ली। तो ये आपका कहाँ पर है डियर? महाराष्ट्र, ठीक है, कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। वर्ली एक पारंपरिक कला है और वर्ली जो स्थान है वो आपका महाराष्ट्र में है। देखो बहुत सारी राज्य और कलाकृति आता है, जैसे कि सबसे इंपॉर्टेंट है कि बिहार का पूछ लेता है तो मधुबनी सबसे ज़्यादा फेमस है, और बिहार का मधुबनी हो गया, उड़ीसा का आपका पट्ट पट्ट चित्र हो गया, महाराष्ट्र का वर्ली हो गया, और राजस्थान का कावड़ा कला हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से आपको राज्य और कलाकृति याद रखना है my dear friends.
निम्न में से, निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश का कौन सा नृत्य, ऐसा कौन सा नृत्य है जो कि सिर पर तेल के दिए के साथ किया जाता है, सिर पर तेल के दिए के साथ किया जाता है। तो ये नृत्य, इसको, इस नृत्य का नाम है क्या है डियर? इस नृत्य का नाम है चारकुला। ठीक है, क्या है नृत्य का नाम? चारकुला। क्लियर है? तो चारकुला जो नृत्य है ये उत्तर प्रदेश का है, जिस पे जो डांस करती हैं जब महिलाएं, तो उसके पर क्या होता है, सिर के ऊपर, सिर पर तेल के दिए रखकर डांस किया जाता है, इस डांस को बोला जाता है चारकुला। ठीक है, उत्तर प्रदेश का फेमस नृत्य है। क्लियर है डियर्स? ओके। चिराव, चिराव कहाँ का लोक नृत्य है? चिराव ये आपका लोक नृत्य है, कहाँ का है डियर? मिजोरम का है। और इस लोक नृत्य को एक नाम से और जानते हैं, याद रखिएगा, बांस नृत्य। तो कभी आपसे पूछ ले कि बांस नृत्य किस स्टेट में, किस स्टेट का है, किस राज्य का है, तो ये आपका मिजोरम है। ठीक है, चिराव और बांस नृत्य एक ही नाम, मतलब अलग-अलग नाम है लेकिन एक ही फॉर्म को बोलते हैं। ठीक है, एक ही डांस फॉर्म है और मिजोरम का फेमस डांस है। ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ से। और फिनिश करते हैं हम लोग 25 क्वेश्चंस। एक क्वेश्चन जो मैंने पूछा है आपको उसको कमेंट करना है विद क्वेश्चन, और आउट ऑफ 25 में आपका कितना करेक्ट बन रहा है या कितना आपको करेक्ट हुआ है, डेफिनेटली आपको कमेंट करना है, लाइक करना सेशन को और शेयर करने हैं अपने मित्रों के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो बेल आइकन प्रेस कीजिए जिससे कि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलता रहे। Thank you for watching this video. Next video फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स।